कदम उठाया तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा राज़ होता है, ये सब औरतें जानती हैं, वो इतनी आसानी से कभी भी इतना बड़ा कदम नहीं उठाती। मुझे अपने ऊपर कॉन्फिडेंस था कि मैं जा रही हूँ लीगली और मैं वापस आ जाऊँगी। जिस बंदे से मैं वहाँ प्यार हुआ, तो वो ऐसा बंदा अगर इंडिया में होता तो वो यहाँ होता, अगर वो अल अलग-अलग कंट्री में होता तो वो वहाँ होता।
अभी बच्चों का ख्याल नहीं आया वगैरह जो सामने आए तो वहां जाके ऐसा लगा नहीं कि एक माँ अपने बच्चे को कहीं थोड़ा बहुत भी मिस कर रही है।
दर्द है, तकलीफ़ है, तो वो मुझे पता है ना, मुझे पता है ना, मैं ऐसे तो नहीं मैं पत्थर से बनी हूँ। अपने प्यार के लिए किया और मैंने किया। अ, मैं मतलब गई मैं, मेरे लिए वो बहुत आसान था, मेरे लिए कोई डर नहीं था। ज़िंदगी में मैंने पहली बार ज़िंदगी में मैंने अपने लिए जिया है और ये सारी चीज़ें बाद में धीरे-धीरे आपके सामने आ जाएगी।
कुछ हकीकत ऐसी होती है जो दुनिया के सामने हर कोई जानना चाहता है और खासकर कुछ कहानियां भी ऐसी होती हैं जिन पर सबकी निगाहें रहती हैं। ऐसी एक कहानी और सच्चाई कहें इसे, इसको लेकर हम आज आए हैं आपके पास। आपको बता दें, हिंदुस्तान से पाकिस्तान गई अंजू आज हमारे साथ है और उनसे जानेंगे कि पाकिस्तान में वो कैसे रही, कैसा उन्हें माहौल मिला और आखिरकार उनके जो दिन बीते वो कितने अच्छे बीते। तो फिलहाल हमारे साथ हैं आज अंजू। सबसे पहले आपका TNP NEWS से बहुत बहुत स्वागत है अंजू।
Thank you.
सबसे पहले एक बात होती है कि हर इंसान को कोई बात करते हैं तो उसकी पहचान जानी जाती है कि आखिरकार उसे किस नाम से पुकारा जाए। तो आपको हम अंजू कहें या फातिमा कहें?
देखो, मैं बता देती हूँ, मेरे सबसे पहले मेरे को अंजू ही बोल सकते हैं क्योंकि पाकिस्तान में मुझे अंजू नाम से ही जानते थे क्योंकि मेरा पहले भी वही नाम था। तो जो वहाँ मुझे जो मिला है वो प्यार का नाम मिला है फ़ातिमा, तो मुझे अंजू बोल सकते हो, फ़ातिमा भी बोल सकते हो और अंजू फ़ातिमा भी बोल सकते हो एक साथ छोड़ के।
अंजू, सबसे पहले ये कि जब आप हिंदुस्तान से पाकिस्तान गई थी तब बहुत ज़्यादा सवाल खड़े हो गए थे और वहीं जब पाकिस्तान से जब हिंदुस्तान आई हैं तब भी सवालों की बौछार लगातार बनी हुई है। क्या कहेंगे इसको लेकर?
हाँ बिल्कुल, जब मैं गई यहाँ से उसके बाद ही फर्स्ट डे से स्टार्ट हो गए थे जो सवाल जवाब थे लोगों के, और जब मैं वहाँ से वापस आई तो उससे ज़्यादा वापस आने के बाद भी बहुत ज़्यादा हो गए थे सवाल।
इस तरह से आपकी फैमिली को लेकर सवाल खड़े किए गए थे, तो क्या आपकी फैमिली ने आपसे बात करी है आने के बाद आपसे?
देखो, सबसे पहले ये बात है कि जब मैं यहाँ से गई तो जो यहाँ पे एक माहौल क्रिएट हुआ, वो कोई भी हो, चाहे वो मेरे घर के मेंबर हो, चाहे वो मेरे फैमिली मेंबर हो, वो सब मैं सबको परिवार ही समझती हूँ उस टाइम पे। तो जो माहौल क्रिएट हुआ था उस वजह से सारा मतलब जो उनका माइंडसेट बना था, जो लोग कह रहे थे जो उसी तरीके से वो बोल रहे थे, क्योंकि वो भी समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर ये हुआ क्या है और ये क्या हो गया है, क्योंकि सबको यही लगता है पाकिस्तान गई तो गई, मतलब पता नहीं वापस आएगी कि नहीं लौट के, इस तरीके से। तो ऐसा फिर मेरे ज- किसी को बिलीव नहीं था कि मैं वापस आ जाऊंगी, और मेरा तो मकसद ही था कि मैं जाऊंगी और वापस भी आऊँगी, और जैसे आई लीगली गई और लीगली तरीके से आ गई मैं। तो जब आ गई हूँ तो उसके बाद सब कुछ नॉर्मल है, ऐसी कोई वो नहीं है, बच्चे मेरे पास भी हैं और नॉर्मली है, बातचीत हो रही है।
लेकिन अंजू, जब भी हम घर से बाहर, दिल्ली से बाहर कदम रखते हैं तो किसी ना किसी को घर वालों को बता के ज़रूर जाते हैं, और ख़ासकर तब जब आप किसी के साथ बंधन में हो और आप शादीशुदा हो, अपने आप पति को बता के ज़रूर जाती हैं कि उनकी पत्नी आखिर जब घर से बाहर जा रही है, सीमा लांघ रही है, तो आखिर कहाँ जा रही है। तो आपने वो चीज़ बताई थी?
सबसे पहली बात ये है कि देखो, ये बात आपकी बिल्कुल सही है कि जो हम परिवार से, फैमिली से जुड़े होते हैं और हम जब भी कोई ऐसा काम कर रहे होते हैं या कहीं जा रहे होते हैं, बता के जाते हैं, ठीक है। मैं ऑलरेडी पहले से बहुत ही इंडिपेंडेंट हूँ और हम बस कानूनी तौर से अलग नहीं थे, बाकी हमारे डिस्टेंस थे काफ़ी और मुझे जो करना था, जो मेरे लिए, मेरे बच्चों के लिए जो बेटर होता था तो मैं करती थी। और हमारी फैमिली में भी ज़्यादा मतलब वो नहीं था कि हम उनसे सपोर्ट लें कि हम यहाँ जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें थी, इसलिए उन्हें पता भी नहीं था इस चीज़ का। और मैं जहाँ तक था कि मैं ये तो पता था उन लोगों को मैं बात करती हूँ उनसे, पर ये नहीं पता था कि मतलब जाऊँगी। और फिर आपको मैं बता दूँ, मैं बता के जा भी सकती थी, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, आपको भी पता है। मैं इसलिए मैंने झूठ बोलना पड़ा मुझे, मैं बता दूँ जो लोग मुझे सोचते हैं कि मैंने झूठ क्यों बोला, वो इसलिए झूठ बोला कि भाई पाकिस्तान का नाम लूँगी कोई भी नहीं जाने देगा मुझे, किसी को भी अनजान को भी बताऊँगी ना पाकिस्तान में मुझे जाने भी नहीं देगा। तो इस तरीके से मैं गई और फिर मैंने सोचा कि अभी मुझे भी नहीं पता था कि मैं एंटर हो जाऊँगी कि नहीं, वहाँ जाके देखूँगी, फिर बात कर लूँगी, कॉल कर लूँगी। तो बॉर्डर पे गई, वहाँ की भी अपनी फॉर्मेलिटी होती है, उन्होंने घर पे कॉल भी किया तो उन लोगों ने फ़ोन नहीं उठाया, कोई बात नहीं। फिर जैसे मैं पार करी और उसके बाद जो नेटवर्क में आई, बातचीत की घर पे कि मैं यहाँ पहुँच गई हूँ और आ जाऊँगी जल्द से जल्द, इस तरीके से।
लेकिन अंजू, वहाँ जाके आपको एक बार भी बच्चों का ख्याल नहीं आया? क्योंकि कहते हैं ना कि माँ को अपने बच्चों की बहुत ज़्यादा हमेशा चिंता रहती है, और एक तरफ ये भी कहा जाता है कि माँ हर चीज़ की कुर्बानी दे सकती है बच्चों के खातिर। तो आपका, जैसे मैंने अभी आपकी बेटी से बात करी तो बेटी मुझे आपकी काफ़ी समझदार लगी, और भी आप पहले भी इंटरव्यू में बता चुकी कि आपकी बेटी को आपके पाकिस्तान के बारे में आप बात करती हैं उनसे, तो उसके बारे में सब कुछ पता था आपकी बेटी को।
बिल्कुल, बिल्कुल मेरी बेटी समझदार है और मैं मैं मेरी कुछ रील्स भी हम बनाते थे आपस में और बहुत फ्रैंक है मेरे साथ। और मतलब जो मैं उनके सामने बात ही करती थी, छोटा वाला भी उन उससे बात करता था और इस तरीके से बात करता था और उसे पता था मैं इससे बातचीत करती थी, ये भी पता था कि मम्मी जाएँगी भी, जाऊँगी वापस भी आऊँगी घर के, इस तरीके से उसे पता था, प्रिपेयर थी, ठीक है। तो बात यह है कि मैं उस जाते समय सिर्फ मैंने उसको इसलिए नहीं बताया कि उसको वो भी नहीं जाने देती। <laughs> हाँ, फिर उसके बाद ये था कि मैं जैसे जाऊँगी उसको बता दूँगी कि देखो मैं यहाँ आई हूँ बेटा और उसके बाद मैं आ जाऊँगी, ठीक है। और रही बात छोड़ने की, देखो मैं एक माँ हूँ, मैं भी समझती हूँ, मुझे भी अ, बात यह है कि जैसे मैं बच्चे को छोड़ के मैं ऑफिस भी जाती थी, मैंने एक साल के लिए मम्मी पापा के पास भी छोड़ा था एक बार, क्योंकि घर में कोई देखने के लिए नहीं था। तो बच्चे मेरे रह जाते हैं और लड़की समझदार है, वो भी आराम से रुक जाती है और भाई को भी संभाल लेती है। और दूसरी बार मम्मी के पास था छोटा वाला, वो बहुत बेस्ट संभालती है, मुझसे भी ज़्यादा बेटर संभालती है वो। और रही बात एक हफ्ता दस दिन की बात होती है तो मैम मेरे ख्याल से बच्चे आराम से रह जाते हैं, क्योंकि मैं एडमिशन करा के गई थी बच्चों का। हाँ, और ऐसा नहीं है कि अ, मैंने ये सब कुछ सिर्फ अपने लिए सोचा और चली गई मैं, नहीं, मुझे अपने ऊपर कॉन्फिडेंस था कि मैं जा रही हूँ लीगली और मैं वापस आ जाऊँगी, मैं जितना टाइम बता रही हूँ मैं उसमें आ जाऊँगी। पर जो जिस तरीके से माहौल क्रिएट हुआ और उस वजह से मुझे ज़्यादा रुकना पड़ा, एक्सटेंशन भी कराना पड़ा और इस वजह से मैं वहाँ पे रुकना पड़ा और इस वजह से मुझे काफ़ी तकलीफ़ हुई। मैं बीमार भी पड़ी, बच्चों के ले लेके बहुत मिस कर रही थी और बहुत तड़प रही थी उनके लिए कि मैं कब जाऊँ। और जब मैं आई, आपने देखा होगा बॉर्डर से जब मैं आ रही थी, मेरी चेहरे की क्या खुशी थी। दो खुशी थी कि मेरे बच्चे और मेरी अपनी ज़मीन में कदम रख रही हूँ।
लेकिन वहाँ जाके आपके जो वीडियो आए, सामने आए थे, जो पो-, अ, मतलब शूट वगैरह जो सामने आए थे, वहाँ जाके ऐसा लगा नहीं कि एक माँ अपने बच्चे को कहीं थोड़ा बहुत भी मिस कर रही है, इस तरह की बातें निकल के ज़रूर सामने आई थी।
हाँ बिल्कुल, इस तरीके से आप कह सकते हो। आप ये एक बात बताओ, अगर कोई कहीं गया है और ऐसा माहौल क्रिएट हो गया, अब ये तो नहीं है जो मुझे दर्द है, तकलीफ़ है, तो वो मुझे पता है ना, मुझे पता है ना, मैं ऐसे तो नहीं मैं पत्थर से बनी हूँ, वो मुझे पता है मैंने कैसे कैसे दिन गुजारे हैं वहाँ पे, वो मुझे पता है। तो इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं बैठ जाऊँ एक जगह रोती रहूँ या दुनिया को मीडिया में बताऊँ रो रो के कि मेरे को ये हो रहा है वो हो रहा है, उससे क्या होगा, कुछ नहीं होने वाला। जो अपना प्रोसेस है वही तो। तो मैंने टाइम काटने के लिए ये सारी चीज़ें करी, मैं घूमी फिरी और क्या करती, मैंने रील्स भी बनाती रही और अपने घूमती भी रही। पर कहीं ना कहीं अगर मेरे चेहरे को उस टाइम देखा जाए, जज किया जाए अच्छे से, तो वो कहीं ना कहीं दर्द है मेरे फेस में उसमें। जी।
अ, देखा ये भी जाता है कि कहीं ना कहीं एक बच्चे के मन में कसक रह जाती है कि एक माँ एक बार जा चुकी है हमें छोड़ के, वो तो कहीं दोबारा तो ऐसी हरकत नहीं करेगी, कहीं ना कहीं बच्चे के दिमाग में ये एक बार बस जाता है।
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बच्चे मेरे हैं और मैं जानती हूँ और वो मुझे बेटर जानते हैं और उनको पूरा मेरे ऊपर ट्रस्ट है और सारी दुनिया एक साइड है, मैं उनके लिए एक साइड हूँ और उन्हें बहुत भरोसा है मेरे ऊपर, ठीक है। और जो मैं कोई मैं सबसे पहली बात तो यही बता देती हूँ कि मैं कोई हमेशा के लिए छोड़ के गई नहीं थी, ठीक है। मैं सिर्फ कुछ टाइम के लिए छोड़ के गई थी, हमेशा के लिए छोड़ के नहीं गई थी। तो इसलिए ये तो तय हो गया, जब मैं वापस आ गई तो मेरे बच्चे कंफर्टेबल मेरे साथ हो गए हैं, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई है कि मेरी माँ आ गई है, तो इसका मतलब पहले भी वो ये जल्दी आ जाती, पर जो माहौल क्रिएट हुआ उसकी वजह से लेट हुई है ना। बिल्कुल।
आगे क्या प्लान है आपका कि दोबारा पाकिस्तान जाएंगी या फिर उनको यहीं बुला लेंगी?
देखो अभी तो <laughs> मेरा यही था, शुरू से यही था कि मैं जाऊंगी वहाँ पे, फिर उनको बुलाऊंगी। तो अभी जैसे उन्होंने मुझे वहाँ घुमाया फिराया, इसलिए मैं भी जो भी लीगल कार्रवाई होगी उनको भी हम यहाँ बुलाएंगे, उसमें भी टाइम लगता है, तो उनको भी यहाँ बुलाएंगे और फिर डिस्कस करेंगे बच्चों को लेके आगे फ्यूचर के बारे में, कहाँ रहना है, क्या करना है, तो जो जैसा बेस्ट होगा बच्चों को लेके, जो फ्यूचर ब्राइट वो करेंगे हम आगे डिसीजन डिसाइड करेंगे।
तो मीडिया आपसे सवाल जानना चाहती कि आखिरकार आपका पक्ष क्या है, क्योंकि सवाल जब एक तरफ से आते हैं तो जवाब आप ही को देना होगा, तभी आपको जनता जानेगी, दुनिया जानेगी कि आपकी सच्चाई क्या है और क्यों आप वहां गई थी।
बिल्कुल बिल्कुल। देखो ये जो भी है, जो बात है, मैं बता रही हूँ कि इस तरीके से ऐसा कुछ भी नहीं है, जिस तरीके से है और लोग जाते भी आते भी हैं, और मैं चाहती तो एक हफ्ते में वापस आ भी जाती। मेरे लिए बड़ी बात नहीं थी कि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस था और मैं किसी के लिए गई हूँ, मेरे अंदर वो सच्चाई थी, इसलिए मैं गई हूँ। आप ये देखो ना, इसलिए गई हूँ और मैं आई भी हूँ।
तो अपने प्यार के खातिर सीमा लांघ कर आप मिलने के लिए जी।
जितना प्यार मैं अपने बच्चों से करती हूँ, इतना ही प्यार मैं अपने प्यार के लिए किया और मैंने किया। मैं मतलब गई मैं, मेरे लिए वो बहुत आसान था, मेरे लिए कोई डर नहीं था।
और मुझे विश्वास था कि मैं वापस भी आ जाऊँगी क्योंकि मैं सच्ची हूँ, मैं ईमानदार हूँ, मैंने कभी ऐसा गलत कदम नहीं उठाया।
तो अभी
मतलब मेरा अपना दिल नहीं कहता कि मैंने गलत किया है या किसी को धोखा दिया है, मैंने किसी को कुछ किया है।
तो जैसे आपने कहा कि आप उनको यहाँ पे इंडिया में बुलाएँगे, तो वो इंडिया आने के लिए तैयार हो गए हैं अभी उल्ला?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल तैयार है।
और दूसरा ये कि अगर पाकिस्तान में आपको कितना प्यार मिला है? बहुत ज़्यादा प्यार मिला है?
हाँ, बिल्कुल प्यार मिला है, लोगों ने बहुत प्यार दिया है, बहुत देखा ही होगा सबने कैसे-कैसे मेहमान नवाज़ी
व- हमने देखे हैं बहुत सारे गिफ्ट्स भी मिले हैं आपको।
बिल्कुल गिफ्ट्स मिले हैं, मतलब किसी चीज़ की मुझे कमी नहीं होने दी।
क्या-क्या गिफ्ट मिले? हमने बहुत सारे सुने थे, प्लॉट वगैरह मिले हुए हैं आपके।
प्लॉट्स थे, पैसे थे और घूमना-फिरना, ट्रिप भी दे रहे थे इधर-उधर के। हाँ।
तो एक क्या होता है कि जब इस तरह की खबरें सामने आती हैं, ठीक है, तो फैमिली पे कहीं ना कहीं एक प्रेशर आ जाता है, क्योंकि आप बिना बताए वहाँ पे गई थी और हमने बहुत सारी ऐसी अ, वीडियो भी देखी थी जहाँ पे आपके पति रो रहे थे और आपके फादर ने भी मिलने के लिए मना कर दिया था। तो अभी आपकी पति से अपनी बात हुई है, आपकी फैमिली से बात हुई है, अभी उनसे क्या बातचीत चल रही है आपकी?
बिल्कुल सही बात है, जब उस टाइम जो माहौल क्रिएट हुआ था तो काफ़ी डिस्टर्ब थे, वो तो हर कोई होगा उस टाइम जो माहौल बना था तो वो भी डिस्टर्ब होंगे। अगर और रही बात वही कि मतलब अभी नॉर्मली बात कर रही हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल बात कर रही हूँ, जो भी है बच्चों के पापा से आराम से, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। मैं मिली नहीं हूँ अभी उनसे और बाकी ठीक है, वो अपनी जगह पे है, मैं अपनी जगह पे हूँ, तो उन्हें पहले से पता है ना कि हमारे बीच में कैसे क्या था और मैं बच्चों को कितना वो करती हूँ, उन्हें भी पता है कि बच्चे मेरे बगैर नहीं रह सकते, मैं बच्चों के बगैर नहीं रह सकती हूँ।
तो आपने मिलने का उनसे ट्राई किया?
नहीं, अभी कोई ट्राई नहीं किया और ऐसी अभी कोई ज़रूरत नहीं है उनसे मिलने की, मतलब कोई ऐसा वो है नहीं, वो अपनी जगह पे है, मैं अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर रही हूँ अभी ज़्यादा से मैं चाह रही हूँ जो 4 महीने का मेरा गैप रहा ना, उस गैप को कैसे कवर करूँ, मैं अपने बच्चों को इतना सारा प्यार दूँ, इतना सारा प्यार दूँ कि कभी वो वो दिन याद ना कर पाएँ कि मैं उनसे इतना दूर रही थी।
अ, अंजू, जैसे देखते हैं हम किसी बंधन में बनते हैं तो उसको एक तरीका होता है छोड़ने का, एक वैधानिक तरीका होता है छोड़ने का। तो आपने ये वहाँ पर अभी तक तलाक नहीं लिया है अपने पति से और वहाँ पे आपने निकाह कर लिया है। तो निकाह की हमने खबरें देखी, वीडियो देखी, तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपने वहाँ पर निकाह किया है?
देखो, बात ये है कि यहाँ का इतना ज़्यादा मुझे कानून मालूम नहीं है, ठीक है? बस ठीक है, यहाँ पे कानूनी तौर से नहीं हुआ था और यहाँ तो फिर वो दिल वाली बात थी और इसलिए वहाँ पे जो गए, हमने जो डिसाइड किया था कि हम तरीके से करेंगे सारी चीज़ें, पर वहाँ का हम मैं वहाँ रुकी और ऐसा माहौल बना, तो जो हमने डिसाइड किया था वो हमने किया, इस तरीके से।
अच्छा, मेरा लास्ट सवाल ये है अंजू, क्या कहेंगे आप लोगों से, दुनिया भर के लोगों से जो आप पे सवाल उठाते हैं कि अ, बहुत सारे सवाल हैं जैसे कि इंडिया में प्यार क्यों नहीं मिला अंजू को, इतनी दूर वो भी दुश्मन देश के यहाँ गई पाकिस्तान से प्यार करने, वो भी अपने बच्चों को छोड़ के, तो ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
बिल्कुल, ज़रूर कहूँगी। देखो, मैं सबसे पहली बात ये बताती हूँ कि आज जितने लोग कह रहे हैं ना कि इंडिया में क्यों नहीं मिला और किसी कंट्री में क्यों नहीं प्यार हुआ, मैं रियली बता रही हूँ, ऐसा नहीं है कि मेरे मैं घर से डिस्टर्ब थी इसलिए पाकिस्तान भाग गई, ऐसा इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। अगर जिस बंदे से मैं वहाँ मेरा जो वो प्यार हुआ, तो वो ऐसा बंदा अगर इंडिया में होता तो वो यहाँ होता, अगर वो अलग अलग कंट्री में होता तो वो वहाँ होता। इससे कोई लेना देना नहीं है कि मैं पाकिस्तान इसलिए गई कि यहाँ नहीं मिला या मैं घर से डिस्टर्ब थी इसलिए मैं पाकिस्तान चली गई, इससे कोई लेना देना नहीं है। और बाकी यही है कि मैं शॉर्ट में ही बताऊंगी कि मतलब देखो कहीं ना कहीं एक औरत अगर वो शुरू से लेके सारे रिश्ते निभा रही है, सारी चीज़ें कर रही है, परफेक्ट है वो, तो ज़रूरी नहीं है कि मतलब अगर उसने ये कदम उठाया तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा राज होता है। ये सब औरतें जानती हैं, वो इतनी आसानी से कभी भी इतना बड़ा कदम नहीं उठाती हैं।
सवाल तो औरत पे खड़ा होता है कि आखिरकार,
बिल्कुल सवाल खड़े हो रहे हैं, लोग मेरे ऊपर उंगली भी उठा रहे हैं और ये मैं इसलिए शांत
क्योंकि सिर्फ आप औरत नहीं है, एक माँ भी हैं।
माँ भी हूँ, मैं एक माँ भी हूँ, मैं समझती हूँ। तो देखो बात वही है, मैं डिटेल में नहीं बताऊंगी। देखो कहीं ना कहीं मुझे प्रॉब्लम थी बहुत ज़्यादा। मैं एक अच्छी जैसे मेरे माता पिता ने मेरी शादी की और मैंने उसको निभाने की कोशिश की है, पर प्रॉब्लम मेरी फर्स्ट डे से ही थी। मतलब शादी हुई भी नहीं थी तब से ही प्रॉब्लम थी, जब रिश्ता तय हो रहा था। उसके पीछे बहुत बड़े रहस्य हैं, वो बाद में आपके सामने आएंगे, पर अभी नहीं।
तो बता दीजिएगा कब बताएंगे वो रहस्य आप?
नहीं नहीं, देखो सारी डिटेल में मैं अभी नहीं बता सकती। और ऐसे प्रॉब्लम थी और इस तरीके से तो बहुत, फिर भी मैंने एक अच्छी भारत की न, मतलब वो ना, नारी होने के नाते मैंने बहुत सारे फ़र्ज़ निभाए। मैंने एक पिता की, एक समाज की, हर तरह से मैंने हर चीज़ रखी और मैंने बहुत कुछ बर्दाश्त किया कि और बहुत लोगों की मैं हेल्प करती थी, किसी को जॉब पे लगाना लगाया, सेटल करवाया। मेरी बहुत सारी अच्छाई है, वो किसी को कोई नहीं बोल रहा आज, क्यों पाकिस्तान गई इसलिए। <laughs> ना मेरे पेरेंट्स बोल रहे हैं मेरी अच्छाई, ना कोई बोल रहा है। कोई बात नहीं, पर सच्चाई की हमेशा जीत होती है, वो मुझे भरोसा है और वो देखना एक दिन ज़रूर सामने आएगी।
तो आपने सुना अंजू को, जिन्होंने अपनी दिल की बात कही और उन्हें सारे सवालों के अच्छे से जवाब दिए और सारे जवाब उन्होंने कहा कि जिस तरह से एक औरत के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है खुश रहना। अगर औरत खुद ही खुश नहीं है तो वो अपने बच्चों को कैसे खुशी दे पाएगी और उनको कैसे खुश रख पाएगी। उन्होंने इसके साथ ही सारे सवाल के जवाब देते हुए ये भी कहा कि जो 4 महीने 8 दिन उन्होंने पाकिस्तान में गुजारे हैं उसकी भरपाई करने में थोड़ा समय ज़रूर लगेगा, लेकिन वो भरपाई जल्दी पूरा करेंगी।